नमस्कार दोस्तों, यहाँ आज हम कैप्सूल मशीन जो ए एफ नाइन्टी टी है उस कैप्सूल मशीन पे जो मैन्युफैक्चरर की तरफ से ए सी जी पाम की तरफ से जो चेकलिस्ट आती है वो चेकलिस्ट की मशीन की प्रिकॉशंस और मशीन्स में क्या क्या रिक्वायरमेंट है, कब कब डेली बेसिस पे करनी है, वीकली बेसिस पे करनी है, फोर्टनाइटली करनी है, मंथली करनी है या क्वार्टरली करनी है। तो यहाँ ये चेकलिस्ट आपको दिख रही होगी। तो ये automatic capsule filling machine model A F twenty five, A F forty T, A F ninety T, A F sixty जो कि लैब में यूज़ होती है, ये सभी मशीन्स के लिए उन्होंने दी है। तो यहाँ डिस्क्रिप्शन है और इस साइड में डेली क्लीनिंग है या वीकली है, फोर्टनाइटली है, मंथली है या क्वार्टरली है, ये सब यहाँ दिया हुआ है। तो फर्स्ट पॉइंट है दोस्तों, clean up cap bush and body bush with brush या I P A और ब्रश। तो बॉडी बुश और कैप बुश हमको क्लीन करना है। वो कब करना है? डेली क्लीन करना है। अगर आप इनकी इन्होंने जो सजेस्ट किया हुआ है इसके जो पॉइंट्स है उनको फॉलो करोगे तो आपकी मशीन एकदम स्मूथ रनिंग होगी और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सेकंड पॉइंट है clean turret, top plate, loader parts, ठीक है, tamping assembly parts and other top assembly parts with vacuum और ड्राई क्लॉथ। ये कब करना है? ये भी डेली बेसिस पे करना है। Remove capsule and powder from respective hopper and tablet at the end of the day. अगर आपकी मशीन चल नहीं रही है, एंड ऑफ the day हो रहा है, तो आपको पाउडर और टैबलेट ऐसे ही मशीन पे छोड़ के नहीं जाना है, उसको रिमूव करना है। ये भी डेली करना है। Clean vacuum pump filter, vacuum pump का जो फिल्टर है डेली बेसिस पे क्लीन करना है। Clean vacuum cleaner, A D U का जो वैक्यूम क्लीनर का है वो भी हमको डेली बेसिस पे क्लीन करना है। Drain air filter daily basis पे करना है। Clean powder above shafts seal with vacuum, जो शाफ्ट्स है उनके ऊपर जो पाउडर आया है वो वैक्यूम के साथ खींच के क्लीन करना है, वो भी डेली बेसिस पे करना है। Clean and check vacuum pump hose pipes and fittings, vacuum pump जो है उसके होस पाइप की फिटिंग चेक करनी है, वीकली बेसिस पे चेक करनी है। Clean dosing disc and support pad with vacuum and dry cloth, ये भी आपको वीकली करना है।
Grease all shafts housing, जो हाउसिंग है उनको सबको ग्रीसिंग करनी है, वीकली बेसिस पे करनी है। Check all check oil in vacuum pumps, not applicable for dry vacuum pump, ठीक है, तो ये भी वीकली बेसिस पे करना है। Check machine alignment setting, alignment setting बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ये सेटिंग आपको वीकली बेसिस पे करना ही करना है। अगर आप नहीं करते रहोगे, छोड़ दोगे तो पूरी अलाइनमेंट मशीन की डिस्टर्ब हो जाएगी। चेक करेक्ट वैक्यूम प्रेशर और एयर प्रेशर अवेलेबल, ये भी वीकली बेसिस पे आपको करना है। Grease all driving members such as gears, cam and linkages, ये करना है फोर्टनाइटली। ये आप करवा लो या आपका इंजीनियरिंग है उनसे करवा लो या पार्टी के पर्सन को ही ए एम सी बेस पे कॉल करके बुला के करवा लो, मगर काम होना चाहिए। Check spring of tamping pins and turret, ये आपको करना है मंथली बेसिस पे। टैम्पिंग पिन की स्प्रिंग चेक करनी है मंथली बेसिस पे। Check tightness of bolts and fasteners, ये आपको मंथली चेक करना है। Check chain tensions of indexer device cam switch box drive, ठीक है। Chain tension of indexer drive cam, ये जो लोअर पार्ट का है उसको आपको मंथली चेक करना है। Check tightness of all wires in control panel and vacuum dust, ये आपको मंथली करना है। Change wipe wiper seals of all shafts, ये आपको करना है quarterly. Check timer belt tension, ये करना है quarterly. Check and change spring of tamping pin, ये करना है क्वार्टरली। अगर क्वार्टरली आपके कोई टैम्पिंग पिन की स्प्रिंग ख़राब हो जाती है तो उसको क्वार्टरली में चेंज करना है। Clean all drive parts with kerosene and apply grease, तो ये भी क्वार्टरली करना है। कहाँ कहाँ कोई कोई कंपनी में केरोसिन अलाउड नहीं करते, तो जो भी वहाँ क्लीनिंग एजेंट है उससे आपको क्वार्टरली क्लीन करना है। Clean and refill grease in gear box of powder stirrer drive, ये करना है क्वार्टरली में। और नीचे पॉइंट है maintain following conditions during production. अगर आपकी बैच चल रही है तो उस केसेस में आपको वहाँ बैच चलते समय आपको क्या क्या कंडीशन रखना है, टेम्परेचर रखना है twenty degree Celsius to twenty five degree Celsius, humidity रखनी है forty percent to fifty percent R H और depending on formulation. Vacuum for separation, vacuum जो होता है सेल सेपरेशन करने के लिए twenty four inch of H G वही होता है eleven hundred L P M यानी कि litre per minute. Vacuum cleaner के लिए ई डी यू के लिए लगता है four inch of H G यानी कि अट्ठाईस सौ एल पी एम और कॉम्प्रेस एयर होनी चाहिए six K G per centimetre square यानी कि दो सौ पच्चीस एल पी एम। और यहाँ मशीन दी है उन्होंने A F twenty five T, A F forty T, A F sixty और three hundred L P M for A F ninety T. तो ये चेकलिस्ट थी दोस्तों मशीन के लिए जो capsule filling machine है, automatic capsule filling machine, model number है ऊपर दिया हुआ। तो ये अगर आप मेंटेन रखोगे इसको, ये जैसे कि इन्होंने daily, weekly, fortnightly, monthly, quarterly, इसके हिसाब से जो यहाँ टिक मार्क है वहाँ उसके हिसाब से आप वो काम करोगे। और नीचे की ये temperature, R H, pressure, vacuum pressure कितना है, ये सभी आप अगर मेंटेन रखोगे तो आपकी मशीन स्मूथ फंक्शनिंग में रहेगी, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो फ़िलहाल के लिए दोस्तों काफ़ी है इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही नया इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।